Hello, welcome to Krishna technical Pathshala. आज हम लोगों का सेकंड लेक्चर है ब्रिक का। फर्स्ट लेक्चर्स में हम लोगों ने जो स्टडी किया था वो था हमारे पास, जिसमें हम लोगों ने साइज़ देखा था, ट्रेडिशनल साइज़ और मॉडुलर साइज़। उसमें भी हम लोगों ने साइज़ देखे थे कि जो हमारे पास मॉडुलर ब्रिक होती है, मॉडुलर ब्रिक का नॉमिनल साइज़ क्या होता है और उसका एक्चुअल या फिर स्टैंडर्ड साइज़ क्या होता है। उसके बेसिस पे हम लोगों ने ब्रिक को स्टडी किया था। उसके बाद में हमने ब्रिक का वेट देखा था कि एवरेज वेट क्या होता है किसी ब्रिक का, वो थ्री के जी होता है। उसके बाद हम लोगों ने देखे थे qualities of a good building bricks, एक गुड क्वालिटी बिल्डिंग ब्रिक्स में क्या क्वालिटीज़ होती हैं, तो वो हमने सारी क्वालिटीज़ वहाँ पे देखी थी। हार्डनेस प्रॉपर होना चाहिए, अगर आप by help of the finger nails उसको स्क्रैच करते हैं तो वहाँ पे कोई भी क्या नहीं आना चाहिए था, इंप्रेशन नहीं आना चाहिए था। सेकंड हम लोगों ने देखा था, अगर आप एक पर्टिकुलर हाइट से वन मीटर हाइट से अगर आप अपने ब्रिक को क्या करते हैं, ड्रॉप करते हैं, तो वो ब्रिक्स क्या नहीं करनी चाहिए, पीसेस में ब्रेक नहीं होने चाहिए। हमने देखा था कि जो भी हमारे पास एक गुड क्वालिटी ब्रिक्स होती है उसकी जो मिनिमम कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है वो 10.5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर या फिर 105 के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर से क्या नहीं होना चाहिए, कम नहीं होना चाहिए। अगर आप उस ब्रिक को 24 आवर्स के लिए वाटर में क्या करते हैं, इमर्ज करते हैं, तो आफ्टर 24 आवर जब वाटर में से आप ब्रिक को क्या करते हैं, बाहर लेकर के आते हैं, उसको एक साफ कपड़े से क्या करते हैं, क्लीन करते हैं और <clears throat> उसको जब वेट करते हैं तो उसमें जो वाटर अब्जॉर्प्शन है वो 20% से उसके ड्राई वेट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। प्लीज़ ध्यान देना, ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था कि जो 20% वेट होता है वो उसका ड्राई वेट हो, ड्राई वेट का होता है, मतलब ब्रिक के ड्राई वेट का होता है या फिर ब्रिक के सैचुरेशन वेट का होता है, तो सैचुरेटेड वेट का होता है। तो आपने ध्यान देना, ये जो 20% होता है ये किसका होता है, ये ब्रिक के ड्राई वेट का होता है। तो इस तरीके से हमने कुछ क्वालिटीज़ पढ़ी थी कि एक गुड बिल्डिंग ब्रिक्स में क्या-क्या क्वालिटीज़ होती हैं। उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा था उसमें इंग्रेडिएंट्स, कि कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स को हमने यूज़ करना होता है। तो माय डियर स्टूडेंट्स, जो उसमें इंग्रेडिएंट्स होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं। फर्स्ट वन पे सिलिका होता है जिसका परसेंटेज 50 टू 60% होता है। सेकंड नंबर पे हमने जो इंग्रेडिएंट पढ़ा था वो पढ़ा था एलुमिना, जिसका परसेंटेज कितना होता था, 20 टू 30% होता था। थर्ड नंबर पे जो हमने इंग्रेडिएंट पढ़ा था वो था लाइम, जिसका कितना परसेंटेज था, 5% था। फोर्थ नंबर पे जो हमने इंग्रेडिएंट्स स्टडी किया था वो हमारे पास था आयरन ऑक्साइड, जो कितना था, five to five to six percentage था। नेक्स्ट हम लोगों ने जो लास्ट पढ़ा था वो मैग्नीशिया पढ़ा था, जिसका कितना था, सिक्स परसेंटेज, परसेंटेज तक था। तो हम लोगों ने देखा था कि जब भी किसी इंग्रेडिएंट का क्वांटिटी जो हम लोगों ने अभी आप लोगों के सामने रखी है, अगर उससे ज़्यादा होता है तो उसके क्या इफेक्ट्स हम लोगों को देखने को मिलते हैं, ये ऑलरेडी हम लोग क्या कर चुके हैं, स्टडी कर चुके हैं। नेक्स्ट मैंने आपको बोला था लास्ट टाइम कि हम लोग जब नेक्स्ट वीडियो लेकर के आएंगे तो उसमें हम लोग पढ़ेंगे preparation of brick, manufacturing of brick, कि ब्रिक को किस तरीके से हमने बनाना है। तो प्लीज़ ये जो क्वेश्चंस है, ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है हमारे पास एसएससी, जेई मेंस के लिए इम्पोर्टेंट है। तो ये वहाँ पे हमारे को टेन मार्क्स का क्वेश्चन बन सकता है। सो प्लीज़ आपने इस क्वेश्चन को ध्यान रखना है। सेकंड, आपको एसएससी का ये वन मार्क्स क्वेश्चन और किसी भी स्टेट में ये क्वेश्चन को पूछा जा सकता है कि आप इसका ऑर्डर बताइए मैन्युफैक्चरिंग का, कि फर्स्ट आप क्या करते हैं, उसके बाद क्या करते हैं, उसके बाद क्या करते हैं, उसके बाद क्या करते हैं। तो my dear students, जो फर्स्ट स्टेप होता है यहाँ पे वो होता है मैन्युफैक्चरिंग ऑफ ब्रिक में प्रिपरेशन ऑफ ब्रिक अर्थ। हमको क्या करना होता है, जो हमारे पास ब्रिक अर्थ है या फिर जो हमारे पास क्या है क्ले सैंपल है, उसको हमने क्या करना होता है, प्रिपरेशन करना होता है, उसको तैयार करना होता है। जैसे आपने रोटी बनानी होती है, फॉर एग्जांपल हमने क्या करना है, रोटी बनाना है, तो हम डायरेक्ट रोटी नहीं बनाएंगे ना, हमको पहले तैयार करना पड़ता है, आटा लेना पड़ता है, उसको छानना पड़ता है, उसमें देखना पड़ता है कि आ, कोई इम्प्योरिटीज़ मतलब कोई कीड़ी मकोड़ी या चींटी तो नहीं है, उन सबको हमको क्या करना होता है, अलग करना होता है। सेम एज वेल एज हमको यहाँ पे ब्रिक में भी सेम प्रोसेस करना पड़ता है। अब हम लोग देखते हैं क्या क्या करते हैं। पहला हमारा वर्क होता है अनसोलिंग। अनसोलिंग सेकंड नंबर पे हमारा वर्क है डिगिंग, थर्ड नंबर पे वेदरिंग, फोर्थ, फोर्थ नंबर पे ब्लेंडिंग एंड लास्ट जो हमारे पास आता है वो आता है हमारे पास टेम्परिंग। तो my dear students, इस ऑर्डर को आपने ध्यान देना है। ये आपके एसएससी में क्वेश्चन पूछा गया है कि ये ऑर्डर बताइए कि पहले क्या होता है, उसके बाद क्या होता है, उसके बाद क्या होता है। तो पहले unsoling, digging, weathering, blending, then क्या होता है, टेम्परिंग होता है। उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, मोल्डिंग करते हैं। तो मैंने आपको बताया था मोल्डिंग हमारे पास कितने टाइप्स होते हैं, टू टाइप्स के मोल्डिंग होते हैं। फर्स्ट होता है हमारे पास हैंड मोल्डिंग और सेकंड नंबर पे जो हमारे पास होता है उसमें हम लोग क्या पढ़ते हैं, मशीन मोल्डिंग। हैंड मोल्डिंग भी कितने टाइप्स का होता है, टू टाइप्स का होता है। First one is the ground moulding, second one is the table moulding. और जो मशीन मोल्डिंग होता है ये भी कितने तरीके का होता है, ये भी टू टाइप्स का होता है। First one is the plastic clay moulding या प्लास्टिक क्ले ब्रिक होता है और सेकंड होता है हमारे पास ड्राई ब्रिक मशीन जो होता है, ठीक है, उसका हम लोग यूज़ करते हैं। उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, ड्राइंग करते हैं। ड्राइंग में हमारे पास क्या होता है, सिंपल सा हम लोग क्या करते हैं, नेचुरल ही उसको क्या करते हैं, ड्राई करते हैं। ब्रिक्स जो होती है उनको एक पर्टिकुलर इस तरीके से रखा जाता है, एक शेड मतलब ऐसी जगह पर रखा जाता है कि बरसात आने से इफेक्ट ना पड़े और दूसरा उसमें से एयर क्या करे, अच्छे से पास कर जाए। क्या कर जाए, एयर उसमें से क्या कर जाए, अच्छे से पास कर जाए, जो हर ब्रिक के मॉइस्चर्स को क्या करे, रिमूव करते हुए जाए। तो ये हमारे पास होता है ड्राइंग। लास्ट होता है हमारे पास बर्निंग। बर्निंग में सिंपल सा क्या करना होता है, हमको ईंट को क्या करना होता है, पकाना होता है, उसको स्ट्रॉन्ग करना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास दो प्रोसेस होते हैं। First one is the clamp. Clamp को हिंदी में क्या बोलते हैं, भट्टा बोलते हैं, जो लोकल लेवल पे हम लोग लगाते हैं या फिर लार्ज सॉरी स्मॉल प्रोजेक्ट के लिए हम लोग क्या करते हैं, भट्टा या फिर उसको क्या बोलते हैं, क्लैम्प बोलते हैं, C L M P clamp. और सेकंड होता है हमारे पास kiln, K I L N kiln, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, भट्टी भी बोलते हैं, ठीक है, जिसमें हम लोग क्या करते हैं, चिमनी के बारे में क्या करेंगे, स्टडी करेंगे, ठीक है ना। तो फर्स्ट हमारे पास आता है प्रिपरेशन ऑफ ब्रिक अर्थ में। प्लीज़ ये ऑर्डर आपने याद रखना है। फर्स्ट आपने ये ऑर्डर याद रखना है, सेकंड आपने इस ऑर्डर को याद रखना है जो हॉरिजॉन्टल बना हुआ है। तो एग्जाम में दोनों क्वेश्चन पूछे गए हैं, वर्टिकली भी first preparation of brick earth, then moulding, then drying, then क्या होता है हमारे पास बर्निंग। नेक्स्ट हमने इस ऑर्डर को भी याद रखना है। जब प्रिपरेशन ऑफ ब्रिक अर्थ का जो ऑर्डर होता है, फर्स्ट होता है अनसोलिंग, सेकंड होता है डिगिंग, थर्ड होता है वेदरिंग, फोर्थ होता है ब्लेंडिंग, फिफ्थ होता है हमारे पास टेम्परिंग। तो अब हम लोग इसको यहाँ पे समझते हैं एक एक स्टेप को। फर्स्ट हमारे पास आता है अनसोलिंग। अनसोलिंग का मीनिंग क्या है, बहुत अच्छे से समझिए। अनसोलिंग का मतलब होता है कि फर्स्ट आपने एक साइट को सिलेक्ट करना होता है, वो साइट ऐसा होना चाहिए जो शहर से, जो सिटी से क्या हो, कुछ डिस्टेंस पर हो, और क्योंकि यहाँ से क्या होता है एयर पोल्यूशन होता है, हमको ऐसी जगह पे, और जो सॉइल, जो अर्थ, जो सॉरी, जो साइट है वो ऐसा भी नहीं होना चाहिए वहाँ पे बहुत ज़्यादा एग्रीकल्चर वर्क हो, जिससे क्या है कि हम लोग एग्रीकल्चर लैंड को क्या नहीं कर सकते, बहुत ज़्यादा अफेक्ट, अफेक्टेड नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना। तो हमको ऐसी जगह यूज़ करनी होती है जहाँ पे क्ले सैंपल भी ईजिली हो, सिटी के नियर अबाउट हो, बहुत ज़्यादा डिस्टेंस पर ना हो, जिससे जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है उसको हम लोग क्या कर सकें, मिनिमाइज कर सकें। दूसरा हमको ये भी देखना होता है कि लेबर जहाँ पे ईजिली अवेलेबल हो सके, और हमने क्या करना है वाटर को भी ध्यान में देना होता है कि ऐसा ना हो जहाँ पे सॉल्टी वाटर हो, you know अगर सॉल्टी वाटर होगा तो उसको हम लोग किस में यूज नहीं कर सकते, ब्रिक को बनाने में यूज नहीं कर सकते। ड्रिंकिंग वाटर को ही हमने क्या करना होता है, ब्रिक के बनाने में यूज़ करना होता है। तो इन सब चीज़ों को हमने ध्यान देना होता है जब किसी भी एक पर्टिकुलर साइट को हम लोग क्या करते हैं, सिलेक्ट करते हैं। अब हमने किसी एक पर्टिकुलर साइट को सिलेक्ट तो कर लिया अपनी इन जो रिक्वायरमेंट्स हैं उनको फिलफिल करते हुए, तो उसके बाद क्या होता है, उसके बाद जो फर्स्ट स्टेप है वो हमारे पास है अनसोलिंग। अनसोलिंग का मीनिंग क्या होता है बोलिए, the top layer of soil about 20 centimetre in depth is taken out and thrown away. First हमने क्या करना है, जो भी हमारे पास ग्राउंड है उस ग्राउंड के 20 सेंटीमीटर डेप्थ तक, ध्यान दीजिए 20 सेंटीमीटर डेप्थ तक हमने उस सॉइल को वहाँ से क्या करना है, हटाना है। उसके बाद ठीक है ना, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, अनसोलिंग बोलते हैं। ऐसा क्यों करते हैं, देखिए ये जो हमारे पास इस तरीके का जो दिखाई दे रहा है, इस तरीके का जो ये दिखाई दे रहा है, ये, ये जो हमारे को दिखाई दे रहा है, इस सबको हमने क्या करना है, यहाँ से हटाना है। मान लीजिए इसको हमने कितना करना है, 20 सेंटीमीटर डेप्थ तक इसको क्या करना होता है, हटाना होता है। हटा क्यों रहे हैं, जिससे जो भी क्या है वेजिटेबल मैटर्स है, पबल्स है, स्टोन है, ब्रिक्स है, जो भी इम्प्योरिटीज़ हैं उन सबको हमने यहाँ से रिमूव करना होता है, जो ब्रिक को प्रॉपर टेक्सचर और प्रॉपर यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने से क्या करता है, रोकता है, ठीक है ना। अगर वहाँ पे कोई भी सपोज स्टोन है, अगर वो स्टोन हट जाएगा तो वहाँ पे क्या बन जाएगी, केविटी बन जाएगी। जब उस पर लोड आएगा तो वो ईजिली क्या कर जाएगा, ब्रेक कर जाएगा। तो ये जितने भी स्टोन, पेबल्स या वेजिटेबल मैटर्स, ये सब ब्रिक की स्ट्रेंथ को क्या करते हैं, रिड्यूस करते हैं। इसलिए हमको इसको यहाँ से हटाना क्या है, बहुत ज़रूरी है। किस डेप्थ तक, 20 सेंटीमीटर डेप्थ तक। ये हमारे एग्जाम का एक क्वेश्चन बनता है। सेकेंड है, this soil can not be use for preparation of bricks. और इस सॉइल को हम लोग किसके लिए यूज नहीं करेंगे, ब्रिक्स बनाने में जो भी सॉइल हमने 20 सेंटीमीटर डेप्थ तक हटाई है उसको यूज़ नहीं करते हैं। सेकंड देखते हैं डिगिंग। डिगिंग का मीनिंग क्या होता है, जो हमने सॉइल वहाँ से हटाया, टॉप मोस्ट जो क्ले है, सॉइल है, उसको हमने वहाँ से हटा दिया। उसके बाद हमने क्या करना होता है, डिगिंग करना होता है। डिगिंग का सिंपल सा मीनिंग क्या होता है, खोदना। तो यहाँ पे देखिए, the clay is dug out from the ground and spread on the level ground. हमने क्या करना है, फॉर एग्जांपल ये हमारे पास क्या है, फील्ड है इस तरीके का, कोई फील्ड है इस तरीके का। इस फील्ड को हमने 20 सेंटीमीटर डेप्थ तक, कितना 20, कितना डेप्थ तक, 20 सेंटीमीटर डेप्थ तक क्या करना है, इसको अनसोलिंग करना है, मतलब यहाँ से हटा देना है। और उसके बाद इसको क्या करना है, हमने डिगिंग करना है। यहाँ से हमने क्या करना है, इससे हमने क्ले सैंपल को कलेक्ट करना है। ध्यान दीजिए, इस जगह से हमने इस तरीके से क्ले सैंपल को क्या करना है, कलेक्ट करना है। यहाँ से हमने क्या करना है, क्ले सैंपल को कलेक्ट करना है। और फिर इस जो कलेक्ट सैंपल है इसको हम लोग क्या करते हैं, एक प्लेन ग्राउंड पे क्या करते हैं हम लोग, एक प्लेन ग्राउंड पे ले जा करके और एक हीप में क्या करते हैं, बना देते हैं। यहाँ पे ये इस तरीके की हीप्स बन जाती है, ठीक है ना। और इसकी जो हाइट होनी चाहिए वो हाइट कितना होना चाहिए हमारे पास, 600 hundred M M to twelve hundred M M. कितना होना चाहिए बोलिए, 600 हंड्रेड एम एम से 1200 एम एम क्या होना चाहिए, हीप्स होने चाहिए, ठीक है ना। तो इस तरीके से हम लोग क्या करते हैं, डिगिंग करते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास क्लीनिंग। यह मैंने उस टाइम नहीं बताया था, ठीक है ना, तो अभी आप याद रखिएगा। If stones, pebbles, vegetable matters are present digging soil, ध्यान से देना, अगर डिगिंग सॉइल में भी ये मैटर्स प्रेजेंट हैं, समझे ध्यान से, पहले तो टॉप सॉइल पे थे, टॉप अर्थ जो सरफेस था उस पे थे, परंतु अगर डिगिंग के बाद भी स्टोन्स, पेबल्स या फिर घास फूस जो मतलब वेजिटेबल मैटर्स अगर प्रेजेंट है तो फिर क्या करेंगे, उस केस में present soil we need to clean them, हम उसको साफ करने का काम करेंगे। साफ कैसे करेंगे, हम अपने सॉइल सैंपल को क्या करेंगे, वाटर से आ, पास कराएंगे, मतलब उसमें बहुत ज़्यादा वाटर ऐड कर देंगे और उसको स्क्रीन, स्क्रीन मतलब जो स्क्रीनिंग होती है हमारे पास सीप्स होती है, उसमें से उस सॉइल को क्या कराया जाएगा, पास कराया जाएगा। बट ये बहुत छोटे लेवल पे होता है, बहुत बड़े अगर आप लार्ज प्रोजेक्ट पे देखेंगे तो ये सब करना पॉसिबल नहीं होता है, बट फिर भी हम लोग थोड़ा सा देखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है weathering. Weathering, now clean clay is left in open atmosphere for well season और फुली सीजन। हम लोग क्या करते हैं, ओपन एटमॉस्फेयर में वेल सीजन होने के लिए या फुली सीजन होने के लिए इसको रख देते हैं। इसका क्या मीनिंग है, इसके रखने से क्या हमको बेनिफिट होने वाला है, वो देखते हैं आगे। For large project clay is allowed to weather just before the monsoon and keep open to atmosphere through the monsoon. और हम लोग अगर लार्ज प्रोजेक्ट पे ब्रिक्स को क्या करते हैं, मैन्युफैक्चर करते हैं, उस केस में हम लोग क्या करते हैं, सॉइल को वेदरिंग मतलब एटमॉस्फेयर में रख देते हैं बिफोर मानसून, जिससे क्या होता है बरसात ये सब वाली वाटर उसमें आता है और उसमें जो इम्प्योरिटीज़ होती हैं कुछ कुछ उन सबको हेल्प करता है, ठीक है ना, इंक्रीज करने में। The plasticity and strength of the clay are improve by exposing the clay to the weather. तो मैंने आपको बताया था, आप प्लास्टिसिटी से क्या मतलब समझते हैं। प्लास्टिसिटी का सिंपल सा मीनिंग होता है, क्या मीनिंग है प्लास्टिसिटी का, कि जो भी आप शेप क्या कराना चाहते हैं, जिस भी किसी भी पर्टिकुलर शेप में आप ब्रिक को क्या करना चाहते हैं, बनाना चाहते हैं, उस शेप में ब्रिक क्या होता है, बन जाता है। ये किसके कारण होता है, ये प्लास्टिसिटी के कारण होता है। सेकंड स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ का मतलब क्या है कि जो भी लोड बियरिंग कैपेसिटी है उसकी, जो भी लोड आ रहा है उसको क्या करता है, वो इंक्रीज करता है। Plasticity and strength of clay are improve by exposing the clay to weather. तो इस तरीके का हम लोग यहाँ पे देखते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास ब्लेंडिंग। ब्लेंडिंग का मीनिंग क्या है, सिंपल सा, हम यहाँ पे अगर हमारे को कुछ इंग्रेडिएंट्स जैसे कि लाइम या जैसे कि एस या अन अदर कोई भी चीज़ हमको क्या करना है उसमें ऐड करना है, जैसे कि हमारे को कोई डिफरेंट कलर चाहिए, क्रोमियम या फिर हमको कुछ कुछ भी जो भी हमको चाहिए जिस तरीके से हम चाह रहे हैं उसको अगर हमें एक्चुअली नेचर में वो सब चीज़ें प्रेजेंट नहीं होती हैं, हमारे को चाहिए कि ऐसी स्ट्रेंथ कि हमारे को बाहर से क्या ना करना पड़े, प्लास्टर ना करना पड़े, देखने में बहुत स्मार्ट हो, सुंदर हो, गुड अपीयरेंस हो, you know. तो उस केस में हमको कुछ कुछ उसकी इम्प्योरिटी, उस सॉरी उसकी क्वालिटीज़ को बढ़ाने के लिए कुछ कुछ इंग्रेडिएंट्स को ऐड करना पड़ता है। तो वो ऐड कहाँ पे करते हैं, वो हम लोग ब्लेंडिंग में करते हैं। क्लियर ये पॉइंट। ब्लेंडिंग में क्या करना होता है, एडिंग करना होता है इंग्रेडिएंट्स का। It indicates intimate and और harmonious uh, mixing. It is carried out by taking small portion of clay every time and by turning it up and down in vertical direction. इस तरीके से इसको करते, एडिंग करते हैं। The blending makes clay fit for the next stage of tempering. तो my dear, ये जो टेम्परिंग है, tempering is a very important term और ये हमारे एग्जाम में एग्जाम में सबसे ज़्यादा बार पूछा जाता है कि टेम्परिंग कहाँ पे की जाती है, टेम्परिंग का मीनिंग क्या है, टेम्परिंग हम लोग किस मशीन की हेल्प से करते हैं या फिर कैसे करते हैं, ठीक है। टेम्परिंग मतलब है कंसिस्ट ऑफ नीडिंग। नीडिंग का मतलब क्या होता है? सिंपल सा गूंथना। जब आप क्या करते हैं, सिंपल सा मेरा वही एग्जांपल, अगर आपने रोटी बनानी है तो हम लोग पहले आटे को क्या करते हैं, अच्छे से जो भी उसमें हमने इंग्रेडिएंट्स मिलाने हैं, जैसे लाइक सॉल्ट हमने उसमें ऐड कर लिया, अगर हमारे को और भी कुछ ऐड करने हैं, जो भी ऐड करने हैं हमने ऐड कर लिया, उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, उसको नीडिंग करते हैं, मतलब गूँथते हैं। गूँथना मतलब रोटी बनाने से पहले उसको क्या करना है, हमने गूँथना है। सिंपल सा जिस तरीके से रोटी बना रहे हैं उसी तरीके से हम लोग क्या कर रहे हैं, ब्रिक बना रहे हैं। ब्रिक में हम लोग किसका यूज़ कर रहे हैं, सॉइल का यूज़ कर रहे हैं, और उधर हम लोग किसका यूज़ कर रहे हैं, आटे का यूज़ कर रहे हैं, मिल का यूज़ कर रहे हैं, सिंपल सा फ्लोर का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो इन चीज़ों का हमने थोड़ा सा ध्यान देना है। Tempering consist of kneading. It it is done for proper mixing of weathered clay. It is done for proper mixing, जो वेदर्ड क्ले है उसको क्या करने के लिए, प्रॉपर मिक्सिंग करने के लिए, to a proper degree of hardness. और हमको क्या चाहिए, एक प्रॉपर हार्डनेस चाहिए। प्रॉपर हार्डनेस के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, टेम्परिंग करना पड़ेगा। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास, for manufacturing good brick, for manufacturing good brick tempering is done in pug mill. अगर हमारे को क्या करना है, गुड ब्रिक बनाना है, तो पग मिल की हेल्प से हम लोग क्या करते हैं, उसको आ, मिक्स करते हैं, टेम्परिंग करते हैं। And this operation is called pugging. और इस ऑपरेशन को हम लोग किस नाम से जानते हैं, पगिंग के नाम से जानते हैं। तो आप ध्यान देना, ये एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि पग मिल का यूज़ कहाँ किया जाता है, पग मिल का यूज़ टेम्परिंग में किया जाता है। टेम्परिंग का मीनिंग क्या होता है, टेम्परिंग का मतलब होता है उसको अच्छे से प्रॉपर मिक्स करना, और जिससे हम लोग क्या कर सके, एक प्रॉपर हार्डनेस हमको उस ब्रिक में क्या हो सके, मिल सके। Next, fifteen thousand to twenty thousand brick is prepared by using pug mill daily. अगर आप पग मिल का यूज़ करते हैं तो इसकी हेल्प से आप per day fifteen thousand to sixteen twenty thousand brick क्या कर सकते हैं, आप प्रिपेयर कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, ये हमारे पास कुछ है जिसमें हम लोगों ने देखना है, एक सेकेंड, ओके, यहाँ पे देखिए ये हमारे पास क्या है, यहाँ पे क्या हो रहा है, बाय हेल्प ऑफ फिट हम लोग क्या कर रहे हैं, आ, इसको नीडिंग कर रहे हैं, या फिर हम लोग by help of this instrument in इसकी हेल्प से हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको मिक्स कर सकते हैं। और ये जो मशीन है, इस मशीन को हम लोग क्या बोलते हैं, पग मिल बोलते हैं। इस मशीन को हम लोग क्या बोलते हैं, पग मिल। ध्यान से देखिए, अब मैं आपको एक छोटा सा वीडियो दिखाना चाहता हूँ जिसकी हेल्प से आपको क्लियरिटी होगी कि by help of pug mill, by help of pug mill आप किस तरीके से क्या करते हैं, जो क्ले सैंपल होता है उसको नीडिंग करते हैं। ओके, प्लीज़ आप इसको देखिए, ये आप, आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, ये जो मशीन है आपके पास, इस मशीन को हम लोग क्या बोलते हैं, पग मिल बोलते हैं। ये हमारे पास जेसीबी है, यहाँ पे हमारे पास क्या सैंपल है, इस सैंपल को हम लोग यहाँ से क्या कर रहे हैं, कलेक्ट कर रहे हैं। ये अभी प्रॉपर मिक्सिंग नहीं है। By help of this tempering, sorry by help of this pug mill machine की हेल्प से हम लोग क्या कर रहे हैं, इसको अच्छे से टेम्परिंग कर रहे हैं। ओके, अभी हम लोग देखते हैं, अगर जैसे आपको ये क्या हमारे पास, ये जो है ये हमारे पास क्या है, पग मिल है। एक सेकेंड, ये हमारे पास है, इसको हम लोग बोलते हैं पग मिल। क्या बोलते हैं इसको हम लोग, पग मिल बोलते हैं। देखिए प्लीज़ इसको थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है। इस तरीके का जो मशीन है, अभी मैंने आपको लास्ट दिखाया था पिक्चर इसका, यहाँ पे इसका वर्किंग हम लोग देख रहे हैं। ये जो हमारे पास है ये क्ले है, और ये कौन सा क्ले है, ये टेम्परिंग क्ले है। मतलब यहाँ पे हमने इसको प्रॉपर मिक्स किया है, you know इसको हमने क्या किया है, प्रॉपर मिक्स किया है। किसकी हेल्प से, by help of pug mill. किसकी हेल्प से, by help of pug mill हमने इसको अच्छे से क्या किया है, मिक्स किया है। अब इस क्ले का हम लोग क्या करेंगे, इस क्ले को हम लोग मोल्डिंग में यूज़ करेंगे। किस में यूज़ करेंगे, इस क्ले को हम लोग किसमें यूज़ करेंगे, मोल्डिंग में यूज़ करेंगे। तो ये इसका क्या था, वर्क था। ओके, एक सेकेंड, तो यहाँ पे हम लोग इस चीज़ को देख रहे हैं, इसमें और भी कुछ हमारे पास समझने के लिए है नहीं, इसमें सिर्फ हमको इतना ही समझना था। और नेक्स्ट अब हम लोग देखते हैं इसको। तो ये हमारे को क्लियर हो गया यहाँ पे। अब हम लोग नेक्स्ट आते हैं अपने नेक्स्ट स्लाइड पे। तो ये हमारे पास था tempering by help of feet, by help of this instrument, जिसको हम लोग हिंदी में फावड़ा बोलते हैं। यही है वो पगमिल जिसकी हमने अभी क्या देखा था, ऑपरेशन देखा था, किस तरीके से वो वहाँ पे क्या कर रहा है, वर्क कर रहा है। तो हम लोग यहाँ पे सिंपल सा क्या करते हैं, सैंपल को रखते हैं, उसके बाद हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास, नेक्स्ट जो है हमारे पास वो है हमारे पास मोल्डिंग।
नेक्स्ट है हमारे पास मोल्डिंग। मोल्डिंग का मीनिंग क्या था? पहला जो स्टेप था हमारे पास वो कंप्लीट हो चुका है। फर्स्ट स्टेप में हम लोगों ने क्या देखा था? प्रिपरेशन ऑफ अर्थ ब्रिक देखा था कि उसको किस तरीके से जो सैंपल को हमने क्या करना था, तैयार करना था। अब हमारे पास आता है मोल्डिंग। मोल्डिंग का मीनिंग है, अब हमने क्या करना है, ब्रिक को क्या करना है, प्रॉपर मिक्स तो कर लिया है, प्रॉपर मिक्स करने के बाद में उस सैंपल को इकट्ठा करके एक पर्टिकुलर शेप उसको देना है, ठीक है। तो it is process of giving a required shape. Particular shape देने के लिए, रिक्वायर्ड शेप देने के लिए जो शेप हमको क्या चाहिए, हमने यहाँ पे देखा इस तरीके का हमको क्या चाहिए, शेप चाहिए। इस शेप के लिए अब हम लोग क्या करेंगे, मोल्ड का क्या करेंगे, यूज़ करेंगे। तो हम लोगों के पास टू टाइप्स का मोल्डिंग है, ठीक है। तो ये हमारे पास हो गया to the brick from the prepared earth brick. Two types, two ways of moulding. हम यहाँ पे दो तरीके से मोल्डिंग करेंगे। फर्स्ट है हमारे पास हैंड मोल्डिंग, सेकंड है हमारे पास मशीन मोल्डिंग। तो हम लोग हैंड मोल्डिंग का यूज़ किसके लिए करते हैं, एक स्मॉल प्रोजेक्ट के लिए करते हैं जहाँ पे हमारे को कम ब्रिक्स चाहिए और जहाँ पे हमारे को बहुत ज़्यादा ब्रिक्स चाहिए, उस केस में हम लोग किसको यूज़ करते हैं, मशीन मोल्डिंग को यूज़ करते हैं। ये हमारे पास है हैंड मोल्डिंग। तो हैंड मोल्डिंग में देखिए इसको, ये हमारे पास क्या है, मोल्ड है, जिसमें हम लोग क्या करते हैं, क्ले सैंपल को रख करके और उसको क्या करते हैं हम लोग बनाते हैं, ठीक है। यहाँ पे इस तरीके का होता है हमारे पास हैंड मोल्डिंग जो ब्रिक बनाया जाता है। In this bricks are moulded manually, simply हाथों से बनाया जा रहा है इसलिए मैनुअली है। It is suitable where man power is cheap, जहाँ पे मैन पावर क्या होती है, सस्ता होता है, ईजिली अवेलेबल होता है, वहाँ पे जिससे कॉस्ट क्या हो ब्रिक का ज़्यादा इंक्रीज ना हो इसलिए। And on a small scale, और छोटे स्केल पे वही दस हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार, इवन चालीस पचास हज़ार, with in fifty thousand bricks जहाँ पे हम लोग बना रहे होते हैं, जनरली हम लोग किसको यूज़ कर रहे होते हैं, हैंड मोल्डिंग ब्रिक को ही यूज़, हैंड मोल्डिंग को यूज़ करते हैं। The moulds are made longer by about eight to twelve percent in all direction. अब इसका मीनिंग समझिए कि जो मोल्ड होता है हमारे पास, ये मोल्ड है, इसके अंदर हमने क्या रखना है, क्ले सैंपल को फिल करना होता है, फिर उसके बाद में इसमें से ब्रिक को बाहर हटा मतलब निकाला जाता है। तो क्वेश्चन है यहाँ पे कि इतना कि कितना परसेंट लॉन्गर होता है in all dimension, length, breadth and height. इसके पीछे रीजन होता है जब ब्रिक क्या करती है, ड्राई करती है, तो वो हल्का सा क्या कर जाती है, श्रिंक कर जाती है। तो इसीलिए ये पहले से ही इसकी डायमेंशंस को क्या करके रखते हैं, इंक्रीज करके रखते हैं। ओके, इसको हम लोग मोल्ड बोलते हैं, ये हैंड मोल्डिंग में टाइप है। तो the bricks prepared by hand moulding are of two types. तो इसमें हमारे पास कौन कौन सा है, फर्स्ट है हमारे पास ग्राउंड मोल्डेड ब्रिक है और सेकंड जो हमारे पास है वो है टेबल मोल्डेड ब्रिक। तो ये जो हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं, ये जो हमारे पास है, इसको हम लोग बोलते हैं ग्राउंड मोल्डेड ब्रिक। जो यहाँ पे देखिए एक मैसन है, ये सिंपल सा बैठा हुआ है या ब्रिक मोल्डर है, ये क्ले सैंपल है। इस क्ले सैंपल को वो इसमें क्या करेगा, फिल करेगा। इसमें पूरा फिल करने के बाद, पूरा फिल करने के बाद, ठीक है, अब इसके ऊपर क्या रहती है, एक प्लेट रहती है, उसको रखता है और इसको उलट करके, ध्यान दीजिए, इसको उलट करके इस तरीके से रखेगा। और जो आप ये देख रहे हैं ना यहाँ पे इस तरीके के जो है, इसको हम लोग बोलते हैं फ्रॉग, ठीक है ना। तो इसको हम लोग थोड़ा आगे समझेंगे। इसको ये हमारे पास क्या है, ये है टेबल मोल्डेड। इस टाइप का जो ब्रिक मैन्युफैक्चर होता है उसको हम लोग बोलते हैं टेबल मोल्डेड। इस तरीके का जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं ग्राउंड मोल्डेड। और ध्यान देना, जो टेबल मोल्डेड में जो ब्रिक मोल्डर होता है उसकी इफिशियंसी कम हो जाती है। किसके कंपैरिजन में? ग्राउंड मोल्डेड के कंपैरिजन में। मतलब यहाँ पे अगर वो 1000 ब्रिक को क्या करता है, मैन्युफैक्चर करता है या बनाता है, तो यहाँ पे वो 1000 ब्रिक्स को नहीं बनाएगा। रीज़न, क्योंकि वो एक जगह पे खड़े खड़े क्या हो जाता है, परेशान हो जाता है। अगर आपको एक जगह खड़ा किया जाए तो आप सोचिए क्या स्थिति होगी। तो सेम एज वेल एज इनके साथ भी होती है। तो इसलिए हम लोगों को अगर क्वेश्चन कभी आए कि किसमें ज़्यादा ब्रिक्स बना सकता है, तो वो हमारे पास होता है ग्राउंड मोल्डेड में, कम ब्रिक बनाता है वो ब्रिक सॉरी टेबल मोल्डेड में। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ध्यान देना। The brick moulder can mould about 750 bricks per day with working period of eight hour. अगर आपसे नॉर्मली पूछा जाए कि एक ब्रिक मोल्डर है, अगर वो आठ घंटे काम करता है दिन में, तो कितने ब्रिक बना सकते हैं, तो आपने ध्यान देना है 750 ब्रिक्स। ये मतलब क्या है, डाटा है, ठीक है ना। अब ऐसा नहीं है कि आपने लड़ाई कर लेना है सर आज इसने सारा सेवन फिफ्टी नहीं बनाए, चलता है थोड़ा बहुत ऊपर नीचे, ठीक है ना। नेक्स्ट है हमारे पास the brick prepared by dipping mould in water every time are known as the slope moulded brick. तो कभी-कभी हमारे पास एग्जाम में ये भी क्वेश्चन आ जाता है कि स्लिप मोल्डेड ब्रिक का मतलब क्या होता है। स्लोप मोल्डेड ब्रिक का मतलब होता है कि आप जब ब्रिक को बना रहे हैं, मतलब मोल्ड, मोल्ड में आपने क्ले सैंपल को रखा, उसके बाद आप क्या करते हैं, उसके बाद आपने उसको पलट करके ग्राउंड पे रख दिया, उसके बाद आपने जो मोल्ड है उसको वाटर में क्या करना होता है, डिप करना होता है हर बार। तो इस टाइप का जो ब्रिक बनता है उस ब्रिक को हम लोग क्या बोलते हैं, स्लोप मोल्डेड ब्रिक बोलते हैं। क्लियर हो गया। नेक्स्ट है हमारे पास द फाइन सैंड और ash may be sprinkled on the inside surface of the mould instead of dipping mould in water. हम लोग पहले क्या कर रहे हैं, आ, मोल्ड लिया, मोल्ड में हमने क्ले रखा, क्ले को रख करके प्लेट लगाया, उसको उल्टा करके इस तरीके से रखते हैं। देखिए उल्टा करके इस तरीके से रखते हैं तो जो फ्रॉग होता है वो किस पे आ जाता है, टॉप पे आ जाता है, ठीक है ना, टॉप पे आ जाता है वो। और फिर हम उस मोल्ड को क्या करते हैं, वाटर में डिपिंग करते हैं, मतलब उसको वाटर एक जो बकेट रहता है उसमें वाटर रहता है उसमें से उसको निकालते हैं हर बार। अब हम लोग क्या कर रहे हैं, वहाँ पे ये वर्क नहीं कर रहे हैं, हम लोग क्या कर रहे हैं, उसमें क्या यूज़ कर ले रहे हैं, फाइन सैंड। क्या यूज़ कर रहे हैं हम लोग, फाइन सैंड और एस को क्या कर ले रहे हैं, यूज़ कर ले रहे हैं। तो बाय हेल्प इससे क्या होगा हमारे पास, इससे हमारे पास क्या होगा, जो शार्प एजेस हमको क्या है वहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग machine moulding. It is economical when bricks in huge quantity are to be manufactured in short time. हमको ज़्यादा ब्रिक चाहिए कम टाइम में, तो उसमें हम लोग किसका यूज़ करते हैं, मशीन मोल्डिंग का यूज़ करते हैं। It is helpful for moulding hard and strong clay में यूज़ करते हैं। Machines are broadly classified in two categories. First one is the plastic clay machine, second one is the dry clay machine. तो अब हम लोग थोड़ा सा देखते हैं इनको, ये कैसे है। ये जो हमारे पास है इसको हम लोग बोलते हैं प्लास्टिक क्ले मशीन, और ये हमारे पास जो है इसको हम लोग बोलते हैं ड्राई क्ले मशीन। तो हम लोग एक छोटी सी पिक्चर देखना चाहते हैं इसकी कि वो किस तरीके का है। ओके, ये जो हमारे पास है इसको हम लोग बोलते हैं ड्राई क्ले मशीन। देखिए इस मशीन को हम लोग क्या बोल रहे हैं, ड्राई क्ले मशीन है ये हमारे पास। इसमें से इस तरीके से क्या बनती जा रही है, ब्रिक्स इसमें बनती हुई जा रही है, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं किस तरीके से ब्रिक, ये यहाँ पे high pressure, by help of high pressure, यहाँ पे ये डायरेक्ट ब्रिक आती है। इसको हमको क्या नहीं करने की ज़रूरत पड़ती है, ड्राई और बर्निंग करने की क्या नहीं पड़ती है, ज़रूरत नहीं पड़ती है। ओके, एक तो हमारे पास ये हो गया। ओके, एक हमारे पास था, एक और हम लोग देखना चाहते हैं। ये हम लोग बस एक यहाँ पे देखना चाहते हैं। इस मशीन को हम लोग बोलते हैं प्लास्टिक क्ले मशीन। इसको भी थोड़ा सा देखना चाहते हैं किस तरीके से काम कर रहा है। ये प्लास्टिक क्ले मशीन, ये मशीन है, इसमें से इस तरीके से क्ले सैंपल निकल रहा है। यहाँ पे ये थ्रेड्स होते हैं, बाय ये जो थ्रेड्स हैं ये इसको क्या कर रहे हैं, कट कर दे रहे हैं। ओके, इस तरीके से जब ये कट करेंगे तो हम लोग यहाँ पे इजीली देख पाएंगे किस तरीके से जो प्लास्टिक क्ले मशीन है ये वर्क कर रही है। ओके, I think आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा और मैं नेक्स्ट टॉपिक में आपके लिए बर, ड्राइंग एंड बर्निंग को लेकर के आऊँगा। सो प्लीज़ आप इस चीज़ को देखिए, अच्छे से पढ़िए। Okay, thank you.